स्वागत है। आज सुबह अखबार के माध्यम से मालूम पड़ा है कि ठग के घर में ठगी हो गई है और इस ठग का नाम है Sukesh Chandrasekhar और ठग के घर में ठगी करने वाले महाठग का नाम Aam Aadmi Party और सत्येंद्र जैन है। आप सबने अखबार में पढ़ा होगा कि Sukesh Chandrasekhar आखिर आखिर कौन है, हु इज Sukesh Chandrasekhar. अगर पटकथा पे जाए और बहुत ही संक्षेप में कहा जाए तो Sukesh Chandrasekhar एक कॉनमैन है। कॉनमैन का अर्थ होता है एक ठग है, जिसने तिहार जेल के अंदर रहते हुए भी जेल के चार दीवारी के अंदर से 200 करोड़ रुपए की ठगी की, एक्सटॉर्शन किया। बहुत लोगों को एक तरह से ठग करके एक्सटॉर्शन, जिसे एक्सटॉर्शनिस्ट कहा जाता है, ये Sukesh Chandrasekhar एक एक्सटॉर्शनिस्ट है। और आज ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि Aam Aadmi Party ने एक्सटॉर्शनिस्ट से एक्सटॉर्शन कर लिया है। लगभग 15 एफआईआर Sukesh Chandrasekhar के खिलाफ है। बड़ी-बड़ी एजेंसियां Sukesh Chandrasekhar के खिलाफ जांच कर रही है। घूसखोरी, उगाही, फॉर्जरी, जालसाजी, ये सारे चार्ज Sukesh Chandrasekhar के खिलाफ है। और आपको जान के आश्चर्य होगा, ऐसे महान Sukesh Chandrasekhar के मित्र Aam Aadmi Party के मंत्री जो वर्तमान में जेल के चारदीवारी में बंद हैं, तिहार में बंद हैं, वैसे सत्येंद्र जैन स्वयं थे। तो ये Sukesh Chandrasekhar और सत्येंद्र जैन दोनों, दोनों बड़े अच्छे मित्र हैं, जोरदार मित्रता थी इनके बीच में। और ये एक चिट्ठी में सामने आया है। Sukesh Chandrasekhar कहते हैं कि मैं 2015 से Aam Aadmi Party से टच में हूं और तब से सत्येंद्र जैन मेरे घनिष्ठ मित्र हैं और उस समय मुझे Aam Aadmi Party ने यह वादा किया कि मुझे राज्यसभा देंगे, कि मुझे साउथ में एक बहुत बड़े नेता के रूप में स्थापित करेंगे, प्रतिस्थापित करेंगे और उनकी उन्नति होगी साउथ में। और इस कारण से मुझसे 50 करोड़ रुपए उगाही किए गए। मैंने Aam Aadmi Party को 50 करोड़ रुपए दिए। Just imagine, a party which came with the promising of changing the scenario of Indian politics, 50 crores, वो 50 करोड़ लेती है केवल इसलिए क्योंकि उसने किसी को वादा किया है कि हम आपको आगे बढ़ाएंगे। और अखबार में यह भी मालूम पड़ता है कि एक चिट्ठी लिखा है Sukesh Chandrasekhar जी ने एलजी साहब को। उस चिट्ठी की एक प्रति हमारे पास है, वो चिट्ठी हम आपको दिखाएंगे भी और उसके कुछ एक्सर्प्ट जो है आपके सम्मुख रखेंगे। मगर मोटा-मोटी उस चिट्ठी में क्या लिखा है? उस चिट्ठी में Sukesh Chandrasekhar कहता है कि जब मैं तिहार में बंद था और सत्येंद्र जैन जेल मंत्री थे, तो कई बार उनका मेरे पास आना हुआ। 2017 में ये Sukesh Chandrasekhar जेल में बंद होता है और सत्येंद्र जैन जो उस समय जेल मंत्री थे, कई बार जेल में अपने मित्र, अपने यार Sukesh Chandrasekhar से मिलने जाते हैं। और 2019 में पुनः जब ये जेल का पोर्टफोलियो सत्येंद्र जैन के पास आता है और सत्येंद्र जैन अपने मित्र से मिलने जाते हैं तिहाड़ जेल, तो उनके खुद के लोगों ने, उनके सेक्रेटरी ने, सेक्रेटरी का भी नाम इसमें बकायदा दिया हुआ है, उनके सेक्रेटरी ने Sukesh Chandrasekhar से कहा कि हमें प्रोटेक्शन मनी चाहिए, प्रति माह 2 करोड़ रुपए आप प्रोटेक्शन मनी के रूप में अगर सत्येंद्र जैन को देते हैं तो जेल के अंदर जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, जिसको अंग्रेजी में बेसिक फैसिलिटीज कहते हैं, वो बेसिक फैसिलिटीज आपको मुहैया कराया जाएगा। और प्रत्येक महीने दो-दो करोड़ रुपए Sukesh Chandrasekhar, जो कि यार है Aam Aadmi Party का, यार है सत्येंद्र जैन का, दो-दो करोड़ देते हैं और लगभग 10 करोड़ रुपए Aam Aadmi Party के सत्येंद्र जैन जी को देते हैं। चिट्ठी पढ़ के मैं बताऊंगा। मुझे तो आश्चर्य होता है। And I would not hitch to say that there is this person called Sukesh Chandrasekhar who is a con man, who was running a syndicate, a crime syndicate from inside the jail, while we have the Aam Aadmi Party and its ministers who are running a crime syndicate outside of the jail. दोनों क्राइम सिंडिकेट कर रहे हैं, एक जेल के अंदर क्राइम सिंडिकेट कर रहा है और दूसरा जेल के बाहर क्राइम सिंडिकेट कर रहा है। आप सोच के देखिए, अन्ना हजारे जी ने चंद हफ्तों पहले जो चिट्ठी अरविंद केजरीवाल जो जी को लिखी थी वो कितना सार्थक है। यह पार्टी जो चाल, चरित्र और स्वरूप राजनीति का बदलने आई थी, किस प्रकार से आज यह पार्टी एक कॉनमैन पार्टी के रूप में, it would not be an exaggeration if I say कि Aam Aadmi Party is a conman party today. यह एक ठग पार्टी के रूप में उभर के आई है। और बंधुगण, जरा सोच के देखिए, ये अरविंद केजरीवाल जी कह रहे थे कि ये सत्येंद्र जैन इतने अच्छे व्यक्ति हैं, इतने महान व्यक्ति हैं कि इनको भारत रत्न मिलना चाहिए। Sukesh Chandrasekhar जी से 10 करोड़ लेने वाले व्यक्ति को, एक्सटॉर्शनिस्ट से उगाही करने वाले व्यक्ति को, भ्रष्टाचारी के घर में भ्रष्टाचार करने वाले व्यक्ति को भारत रत्न मिलना चाहिए। ये भारत के प्रत्येक नागरिक के प्रति अरविंद केजरीवाल जी का जिस प्रकार का असम्मान का भाव है अपने महत्वाकांक्षा के कारण, यह इस सेंटेंस से कि Satyendra Jain deserves a Bharat Ratna, ये दिखाता है। बंधुगण, जिस चिट्ठी के बारे में मैंने बताया, आज मीडिया ने ये चिट्ठी दिखाया है। उस चिट्ठी और उस चिट्ठी के कुछ एक्सर्प्ट्स को मैं पढ़ता हूं ताकि आपके मन में किसी प्रकार का संदेह नहीं रहे। और आज अखबार ने भी लिखा है कि अपने खुद के हैंडराइटिंग में Sukesh Chandrasekhar ने यह चिट्ठी सबमिट किया है। तो आप देख सकते हैं यह चिट्ठी Sukesh Chandrasekhar जी ने 7/10/2022 को लिखा है और उसने यह चिट्ठी अपने हैंडराइटिंग में लिखा है। और इस चिट्ठी में वो लिखता है, ये एलजी को लिखा है इन्होंने, और सब्जेक्ट है complaint of threat and pressure from Satyendra Jain. मतलब थ्रेट और प्रेशर रहा है कि जो सच्चाई है वो आपको बताना नहीं है। I have known Satyendra Jain of Aam Aadmi Party since 2015 and have contributed more than 50 crore to the Aam Aadmi Party in promise of giving me important post in party in South Zone and also helping me to be nominated to Rajya Sabha following the expansion. Rajya Sabha से नॉमिनेशन के लिए 50 करोड़ दिए। आगे वो लिखते हैं, thereafter in 2019 again I was visited by Satyendra Jain and his secretary and his close friend Mr. Sushil in jail and asking me to pay rupees 2 crore every month to him as extortion money for his safety and in the jail. He forced me to pay a total amount of 10 crores in a matter of 2 to 3 months. दो तीन महीने में 10 करोड़ रुपए सत्येंद्र जैन लेते हैं। And now Mr. Satyendra Jain is lodged in jail number 7 in Tihar. He has been threatening me through DG prisons. आगे बहुत कुछ लिखते हैं कि सत्येंद्र जैन उनको धमकी दे रहे हैं कि ये सारा विषय आपको सार्वजनिक नहीं करना है, स्वाभाविक है, क्यों नहीं करना है। बंधुगण, ये तो घोटालों का घोटाला है। ठग के घर में ठगी हुई है और ठग करने वाला, ठगी करने वाला महाठग है। और आपने अभी देखा है कि किस प्रकार से शराब घोटाला भी दिल्ली में हुआ है, किस प्रकार से शराब घोटाले में उप मुख्यमंत्री जी का भी नाम आया है। उप मुख्यमंत्री जी के ऊपर अभी केस चल रहा है, एफआईआर में उनका नाम है। ये कहते हुए अतिशयोक्ति नहीं होगी कि चंद दिनों के अंदर हम तिहाड़ जेल के अंदर शायद ये पंक्तियां सुन सकेंगे, जब मिल बैठेंगे तीन यार, जब मिल बैठेंगे तीन यार, गूंजेंगी तिहाड़ की दीवार, हमने मिलकर किया भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार। कौन ये तीन यार है बताने की आवश्यकता नहीं है, अखबारों ने ये सब खुलासा किया है। और मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि जब आप लोगों ने, हमारे चतुर्थ स्तंभ मीडिया ने आज केजरीवाल जी से कुछ सवाल पूछा इस विषय पे लेकर, तो वो कहां से वो मासूम चेहरा लाते हैं ये पता नहीं। कौन, कौन Sukesh Chandrasekhar, who is he?
मतलब पूरे अंदर से आवाज जैसे सच में जानते नहीं है Sukesh Chandrasekhar. पचास करोड़ रुपए लेके बोल रहे हैं, who is Sukesh Chandrasekhar, कौन है वो? इस प्रकार से उद्गार किया। अरे भ्रष्टा, मतलब भ्रष्टासन, एक ही आसन जानते हैं अरविंद केजरीवाल जी और उनके पार्टी के लोग, भ्रष्टासन, और कोई आसन इन्हें नहीं आता है। ये क्या योगासन की बातें कर रहे हैं? जब से सरकार में आए हैं एक एक करके खुलासा हो रहा है। The only आसन that the Aam Aadmi Party knows is भ्रष्टासन और कुछ नहीं। और भीख का कटोरा, क्या बोल रहे थे कि मैं भीख का कटोरा लेके निकलूंगा? अरे कहां का कटोरा, कटोरा में कहां से जगह होगा पचास करोड़ रुपए? ये कितने हजार करोड़ रुपए तो आपने मार लिए एक्साइज ड्यूटी से, और ठगों के घर से आप पचास पचास करोड़ रुपए ले रहे हैं। और कटोरा, बोरी बोलिए, बोरी, बोरी में पैसे बंद कर करके मैं इकट्ठे कर रहा हूं, ये बोलिए केजरीवाल जी। ये आप जनता को ठगने का जो काम कर रहे हैं, जनता जनार्दन ये सब जानती है। इसका जवाब आने वाले दिनों में जनता जनार्दन आपको देगी। इतना ही कह के मैं अपने वक्तव्य को समाप्त करूंगा। चूंकि ये बाइट था, इस कारण कोई प्रश्नोत्तर इस विषय पर नहीं होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।